कि भारत की growth story को हम क्यूं इतना सरवोच भी मान रहे हैं जब ऐसे समय पर जब दुनिया की जो अर्थिविवस्था है वहां पर हम कुछ स्थिती उतनी ब्राइट नहीं देख रहे हैं लेकिन भारत पर भरोसा बरकरार है क्योंकि जो बाते कही राधिका ने उसमें आप और क्य जोड़ना चाहेंगे नमस्कार स्वाती जी आपको भी नवरातरी की देखो कामना है आपके दर्शकों को भी जैसे राधिका जी ने कहा कि काफी सारे variables हैं जो इंडिया को support करते हैं बट आज की current स्थिती की अगर बात करें स्वाती जी तो globe जो स्थिती में हैं वो इंडिया के लिए बहुत बड़ा शौक हुआ है अल्मोस्ट जो 10-year Fed rate है वो 17 साल के हाई पे हैं August 2007 में यह levels देखे गए थे 5% on 30-year Fed rate बहुत बड़ी बात होती है वो उसको भी 16-17 साल के peak पे माना जाएगा बड़ अगर हम इंडिया की interest rates की बात करें 10-year RBI bond की बात करें या government of India की बात करें तो 7.3 का आज की current yields उस range में है 10-year की average 6.8 तो ज़्यादा फरक नहीं इंफ्लेशन का नंबर देखें अफ्कोर्स इंफ्लेशन थोड़ा cool off होया और cool off होने की अंदेशा है मानसून के अच्छा harvest के बाद बट हमारा जो इंफ्लेशन रहा है last 10 years की उसकी भी average almost 6.4-6.5 रही है तो inflation और interest rate जो जो globally fight कर रही है तूसरी economies इंडिया के लिए business as usual है US का 10-year rate है almost 2.1-2.2 की average रही है last 8-9 years की और आज हम 4.5, 4.7, 4.85 तक की peak देख चुके हैं so that's very very unique second job 4-5 important economic variables देखें so GDP growth 7.2 almost at on course 10.3% की service sector GDP growth आई है जो जादिका जी भी कह रही थी second GST collection 11% उपर है which I think is great 1.16162 lakh crores की collection हुई है जो correctly दर्शाता है कि ground level पे economic activity है third fiscal deficit हम इस बार सिफ 36% penetrate की है हमारे fiscal target को इस time तक हम almost 60% penetrate कर चुके होते है last 20 year की average है तो fiscal prudence आप IIP का data देखें तो पूरे variables also liquidity अगर आप देखें तो FII became positive domestic liquidity देखें आप SIP के आकड़े देखें पोस्ट लंसम के exit के भी 60,000 crores आए है तो यह 5 variables को देखके हमें विश्वास है कि यह बात नहीं है बट I think economic activity की वज़े से और macro economic variables काफी conducive है corporate environment के और यहाँ पर अगर हम भारत में निवेश के मौकों की बात करें रोज हम समय आपर यह चाहिए है कि घरेलू versus अंतराष्ट्रे बाजार क्यों हम कह रहे हैं कि भारत ही है निवेश के लिए बहतर अगर हम देखते हैं U.S. Treasury Yield फिलाल at all time high या dollar strengthening, dollar investing उसके मुकाबले भारत को हम निवेश के मौके पर इतना पसंदीदा क्यों मान सकते हैं I think Swati ji अगर हम देखें कि economic growth पे ही आदारित होती है corporate की earnings की growth अगर economy 7-8% पे grow होती है अगले 5-10 साल के लिए और GDP अगर inflation को जोडा जाए nominal rate पे 11-12% पे grow हो रही है तो Nifty की जो earnings है वो long term में इसको track जरूर करती है 5-year rolling का data हमने analyze किया तो अगर Nifty 10-12% compounded बढ़ सकती है और active funds 3-4% का alpha भी दे सकते है Nifty based small cap mid cap की combinations के साथ तो अगर आप अपने पैसे को 13-15% grow कर सकते हैं तो 5 सालों में वो दुगना होता है 15% पे और 10 सालों में 4 गुना होता है तो आपकी equity portion अगर 4 गुना हो सकती है आपकी deck portion दुगनी हो सकती है तो total मिलाके आप अपने overall पैसे को 3 गुना बढ़ा सकते हैं 10 साल माना की dollar appreciation की गुनजाईश होती है but I think interest rate का जो differential है इंडिया और US में वो काफी कम हुआ है तो dollar depreciation long term में जो 2.51% की 15 साल की average है अगले 10 साल के लिए हमारे इसाब से 2 से 72% की dollar depreciation हो सकती है उसका provision जरूर करना चाहिए फिर भी अगर आपको 11-12% का dollar return equity से मिल सकता है और debt से 5% का dollar return मिल सकता है तो double digit dollar return approximately आप पहुन सकते हैं long term में इंडिया में रहे तो global investing की जो risks हैं वो काफी बड़ी है आज अगर हम देखते हैं तो एक साल में जो realized risk है, realized volatility है S&P 500 की nifty से ज़्यादा है यह काफी shocking बात है कि S&P 500 की standard deviation और realized volatility जिसको derivative lingo में कहते हैं वो ज़्यादा है so point is अगर आपको कम risk में अगर आपको dollar return 9-10% की मिल सकती है तो इंडिया में ही क्यों न रहे और उसका फाइदा क्यों न उठाए फिरोज आपके नजर में कौन से sectors में अभी मौके हैं और सबसे important बहुत eventful यह साल रहा है और आने वाले एक-दो साल उससे भी ज़्यादा eventful रहने वाले हैं बाजार पर कैसा असर expect कर सकते हैं yes प्रहा सवाल sector का I think I completely concur with Radhika जी that काफी सारे sectors हैं जो long term के लिए growth support करेंगे but अगर आप sector investing करने हैं तो बहुत short term sector movements होती है for example 3-4 मेने पहले आपी के साथ जब बात हो रही थी IT एक sector था but आप already IT sector ने 11% की out performance दे थी फिर results अचे नहीं आए तो अगर आपको sectorial positions लेनी है और वो fund manager का काम आपको खूद करना है तो जाहिर सी बात है आपको enter करना पड़ेगा exit करना पड़ेगा short term capital gains book करनी पड़ेगी so यह जो एक chicken and egg story है अगर आप sectors को परसूप करते हैं but I think यह काम ना fund manager पर ही ज़स्ता है यह मेरा हमेश्चा मानना है retail निवेशक के लिए because आपको exit भी करनी है तीन महीने में सही चले गए तो भी exit करनी है अगर सही नहीं गए तो दो साल वेट करना है तो बहुत fluid होता है आपका exit period so that's point one अगर आप long term में देखें तो मेरे इसाब से pharmaceutical एक sector है इंडिया के लिए जो stand out कर सकता है long term में 2-3%-4% की nifty से alpha generate करने की शमता रखता है वो क्यूं और हमारा क्यूं विश्वास है उस पे नहीं जाओगा but that's one sector but रहा सवाल कौनसी investments है आज आप देखें कि अगर आप carefully अपने 385 active funds में से अगर diversified schemes भी 200 मानूं तो बहतरीन से बहतरीन और खराब से खराब scheme में 30% का अंतर होता है साल दर साल का तो आप अगर गलत scheme में गुषते हैं या सबसे अच्छी scheme में गुषते हैं तो एक साल में 30% का अंतर हो सकता है तो इसलिए हम काफी research करके एक 14 scheme का module portfolio चलाते मैं तो अपने पूरे पैसे उसी मातरा में 14 schemes में डालता हूं ताकि वो 3-4% की alpha आ सके अगर कोई nifty को 3% 10 साल के लिए बीट कर लेता है ना के nifty के 12 बढ़ आपका portfolio 15 जेनरेट करता है तो आपके 100 रुपे 300 रुपे ना होके 10 सालों में 100 रुपे 400 रुपे हो जाते है यह सुनने को 3% का जो alpha है nifty पे बड़ा छोटा सा लगता है बड़ो जब वो compound होता है आपके असल जितने की मातरा का alpha आ सकता है रुपी value में 10 सालों में तो मेरा तो यह मानना है कि active funds खरीदें बारीकी से अगर आप छुट पाए तो 3% निफ्टी पे alpha generate करना इस नाट गोड़ा बी अन आवट्रेजी स्टाइट